मत्रा जंक्सन के साउथ ब्लॉक में तैनाथ महिला ट्रेक मैनों ने CPWI के खिलाप मोर्चा खोल दिया है महिला उने CPWI पर अनलगर बाते करने का आरोप लगाया है जी आर्पी थाने में मामले की लिखे तैरीर दी गई है रेलवे की महिला करमचारी शुक्रबार सुभे जी आर्पी थाने पहुंची उनके साथ बेभाग के पुरुस करमचारी भी थे महिला करमचारियों का आरोप है कि CPWI उन्हें रात में फोन करते हैं बंगले पर बुलाते हैं अनलगर अपत्ती जनक बाते करते हैं ब्रोथ करने पर उनकी ड्यूटी परिशान करने के लिए लगाई जाती है कहा जाता है कि जाकर ट्रेक पर काम करो महिलाओं ने CPWI के खिलाब तहरीर दे कर कारूनी कारवाई की मांग की है महिलाओं ने आरोप लगाए कि CPWI उन्हें काफी समय से परिशान कर रहे हैं उनका जीना दुष्वार कर दिया है जब मनाता है तब ही फोन करते हैं फोन पर अस्रील बाते करते हैं CPWI के खिलाब कारवाई की मांग को लेकर रेलबे महिला करमचारियों की पुलिस कर्मियों से नोग जोग भी होई महीं CPWI प्रदीप चंद्रुल ने आरोपों को निराधार बताया है उनका कहना है कि महिलाएं काम नहीं करना चाती है ओपेस जूटी देना चाती है जब उन्हें टेक पर भेजा जाता है तो महिलाएं मना कर देती है उन पर दबाब बनाने के लिए निराधार आरोप लगाए जा रही है पूरे मामले पर थाना अद्यक्ष, जी आरपी, संदीप तोमने वताय की प्रकरण की जाच की जा रही है जाच में जो भी तथे सामने आएंगे उसके आधार पर दोशी के खलाब बिधिक कानूनी कारवाई की जाएगी ज़द दस वजे राध को कॉल करते हैं, साड़े नौ वजे की इनकी कॉल है और दूटी रहते हैं, हमारी आठ के पाथ एक गंटे का लगए यह लंच करने के भी मना करते हैं, ओपर से पांच वजे के बाद हमसे कहते हैं ज़द दूटी करो, साथ बजए के पांच के दूटी करो इसके बाद भी कहते हैं, मतलब साथ बजए करने के बाद भी इनका राध को कॉल आता है यह साड़े नौ बजए काल इनकी रिकॉरडिंग में हमारे पास है उपर से यह हमसे बत्तमी जी से बात करते हैं इसके अलाबा है यह हमारे दो महिना और है जो किया ना काम करते हैं यह अपने बंगले के अंदर काम कराने की कहता है कि मेरे घर के अंदर काम करूँ इस परकार दोते बहुत जलब विवार करती है किया नाम है प्रदीभ चंदुल जी अच्छा क्या नाम है प्रदीभ चंदुल भॉट प्रदीभ ट्रेसर में आ चुकी हो को बना रहा है प्रदीब चंद्रुल साथ क्या चैते हैं इनको जब बोला गया कि फील्ड में आप जाके काम करेंगे तो इन्होंने बोला कि हम फील्ड में काम नहीं करेंगे करेंगे तो यह इनकी पहले से इसे अंगामा करती रही है तो इसकी मैंने कॉंपिडेंशल इपोर्ट उच्चरविकारियों को भी जी जिसके आदार पर इसका ट्रांसफर यहां से मेरे ओफिस से कर दिया गया ट्रांसफर जी सुचना मिलने के बाद इन्होंने यहां पर अंग गलत कारे की वज़े से इस्ताना नतरं किया गया है इसलिए उधम कर देंगा है इनका कहना है कि फोन करते है राद में आप बंगले पे बुलाते हैं पर जब उनने माफी मांगी कि नहीं सारी गल्ती होगी तो पहले उनको फिर दोबारा ओफिस में काम कर रही है इंके दौर कारूब लगा गया है वो सरसर गलत है और वो सिर्फ आफिस में बैठके अपना समय गुजारने के लिए लगाए फिल्ड में ये काम नहीं करना चाहती है जबकि इनकी मुथी फिल्ड पर कारे कि लिए ही हूँ है